अगर आप software engineering, computer science, IT, data science, electrical engineering या किसी भी इंजीनियरिंग के स्टूडेंट हैं और चाहते हैं कि आपकी डिग्री रिलेटेड स्किल के साथ साथ अर्निंग भी हो, तो ये वीडियो आपके लिए है। इससे प्रीवियस वीडियो में मैं बता चुका हूँ आपको Harvard University का एक फ्री कोर्स जो कि है introduction to artificial intelligence with Python, जो कि मैंने बहुत डिटेल से बताया, आप वीडियो जाके यूट्यूब पे देख सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको एक फ्री कोर्स बताऊंगा जो खुद Harvard University आपको ऑफर कर रही है, बिल्कुल फ्री, जिसमें आपको Introduction to Computer Science पढ़ाया जाएगा। ग्यारह वीक्स का ये कोर्स है। क्या डिटेल्स है इस कोर्स की, इस वीडियो में मैं आपको डिटेल से बताने वाला हूँ। तो सबसे पहले हम चलते हैं Harvard University के ऑफिशियल Website पे। इस फ्री कोर्स का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएगा। मज़ीद अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे introduction to computer science free Harvard course, तो आपको ये पैनल देखने को मिलेगा, जिसमें सबसे पहले आपको कोर्स का नाम C S fifty introduction to computer science देखने को मिलेगा। ये कोर्स आपको एडेक्स पे मिलेगा देखने के लिए। कोर्स की डिटेल्स नीचे लिखी हुई है। ड्यूरेशन इसका जो है वो ग्यारह वीक्स का ये कोर्स है। एक वीक में आपको दस से बीस घंटे पढ़ाया जाएगा। सेल्फ पेस्ड इसकी जो स्पेस होगी, इसकी पेस होगी वो सेल्फ पेस्ड होगी। programming के इसमें सब्जेक्ट आपको पढ़ाए जाएंगे। कोर्स की लैंग्वेज इंग्लिश है, सबटाइटल भी आपको इसको इंग्लिश में मिल जाएंगे। इसका डिफ़िकल्टी लेवल जो है वो सिर्फ इंट्रोडक्टरी है, आपको इंट्रोडक्शन में ये सारी चीज़ डिटेल में बताई जाएंगी। अगर आप इसका वेरीफाइड Certificate लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको पे करना पड़ेगा, लेकिन इस कोर्स के कोई पैसे नहीं है। पे करने के लिए आपको two hundred and nineteen dollars certificate के देने होंगे। इसके बाद आपको प्लेटफॉर्म मैंने पहले बताया एडेक्स पे आपको देखने को मिलेगा। ये आप जब यहाँ पे साइन अप करेंगे तो आप मज़ीद एडेक्स पे रिडायरेक्ट हो जाएंगे, जहाँ पे आपको ये कोर्स देखने को मिलेगा। इस कोर्स में जो आपको टॉपिक्स कवर करवाए जाएंगे उनमें computer science, data structure, algorithms, programming, S Q L, Python, web development, C S S, H T M L और javascript होगी। अगर आप इन टॉपिक्स को देखें और इन टॉपिक्स को कवर कर लें तो आपकी तकरीबन तमाम C S, software engineering, data science और I T की फील्ड्स की तमाम लैंग्वेजेस जो है इसमें कवर हो रही हैं। इवन तो आप Web Development भी यहाँ से स्टार्ट कर सकते हैं, क्योंकि बेसिकली वहाँ पे S Q L, Python, C S S, JavaScript और html की लैंग्वेज ही यूज़ होती है। अगर आप इस तरह की लैंग्वेजेस कर लेते हैं तो आप इसको as a freelancing platform भी यूज़ कर सकते हैं। नीचे अगर आप आएँ तो आप देखेंगे what you will learn के मतलब आप क्या सीखेंगे इस कोर्स के लेने के बाद। सबसे पहला पॉइंट जो आप सीखेंगे वो डीप लर्निंग होगी computer science की और programming की। दूसरा, आपको एल्गोरिदम की तरह सोचना सिखाया जाएगा कि आपने एक एल्गोरिदम की तरह कैसे सोचना है और आपने programming प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करना है। तीसरा, आपको कंसेप्ट सिखाए जाएंगे जैसा कि abstraction, algorithm, data structure, encapsulation, resource management, security, software engineering और Web Development जैसी आपको कंसेप्ट सिखाए जाएंगे, जिसके बाद आप डिग्री में भी अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे और इनको आप अलग अलग फील्ड्स में फ्रीलांसिंग के तौर पर भी यूज़ कर पाएंगे। इसके बाद आप कंप्यूटर की कौन सी लैंग्वेजेस के साथ फेमिलियर होंगे वो मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, लेकिन यहाँ पे इन्होंने दोबारा मेंशन किया है। C, Python, S Q L, javascript, C plus plus, C S S और html जैसी लैंग्वेजेस के साथ आप फेमिलियर होंगे। ये लैंग्वेजेस अगर आप देखें तो एक एक लैंग्वेज का अलग अलग प्लेटफॉर्म आप यूज़ करके उससे अर्निंग कर सकते हैं। अगर आप css करना चाहें, html करना चाहें, Web Development में जा सकते हैं। इसके बाद अगर आप सी प्लस प्लस कर लेते हैं, पाइथन कर सकते हैं, तो आप मिनी प्रोजेक्ट्स कर सकते हैं, पाइथन रिलेटेड आप वेबसाइट्स बना सकते हैं। तो ये मल्टीपल प्लेटफॉर्म्स आप इसको फ्रीलांसिंग के तौर पर यूज़ कर सकते हैं। और मज़े की बात ये है कि ये कोर्स आपको बिल्कुल फ्री में मिल रहा है, जस्ट Certificate के आपको पैसे देने पड़ेंगे। इसके बाद जो पॉइंट है वो आपको बताया जाएगा कि आपने अपने माइंड जैसे लोगों के साथ कैसे इंटरेक्ट करना है, कैसे आपने कम्युनिटी बनानी है अपने जैसे लोगों की। इसके बाद आपको बताया जाएगा कि आपने अपने फाइनल प्रोजेक्ट्स अपने पीयर्स को कैसे सबमिट करवाने हैं। तो ये बहुत डिटेल्ड इंट्रोडक्टरी कोर्स है जो कि फ्री मिल रहा है। इसके बाद मैं मज़ीद कोर्सेज आपको फ्री में बताऊंगा। अगर आपको इस वीडियो में कुछ भी नया लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। अल्लाह हाफिज़।